Hello friends, Chatpati Rasoi with Kavita में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज मैं आपको बना के दिखा रही हूँ मैंगो फालूदा। मैंगो फालूदा खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मगर उससे पहले अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं मैंगो फालूदा बनाना।
तो सबसे पहले हम एक कंटेनर लेंगे और उसको गैस इंडक्शन जिस पे आप बनाना चाहते हैं हम उस पर रखेंगे। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 500 ml दूध। तो 500 ml दूध चढ़ाने के बाद हम इसको एक उबाल आने देंगे और जब तक हमारा एक उबाल आए तो हम गैस को एकदम फुल रखेंगे। जब हमारा एक उबाल आ जाए तो हम उसको इंडक्शन को लो फ्लेम पे कर देंगे। तो अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं Sevai. Sevai मार्केट में ईज़िली अवेलेबल होती है। तो ये देखिए, मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ चार चम्मच। चम्मच मैं यहाँ पे नॉर्मल वाली ही यूज़ कर रही हूँ, उसी के मेज़रमेंट से मैं आपको सारा बताऊँगी। तो मैं इसी नॉर्मल चम्मच से ये चार चम्मच इसमें Sevai ऐड कर रही हूँ। ये चार चम्मच डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम हमारी लो से मीडियम ही रहेगी अब। और इसको अच्छे मिक्स करने के बाद अगर आपको ये कम लग रहा है तो एक चम्मच इसमें और ऐड कर लीजिए। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद हम उसी चम्मच से मैंने यहाँ पर Sugar ली है पाँच चम्मच। तो Sugar हम अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक कि वो हमारे डिज़ोल्व ना हो जाए, तब तक हम इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे। तो हमारी Sugar डिज़ोल्व हो गई है। अब इसमें हम ऐड करेंगे Sabja seeds. तो Sabja seeds यहाँ पर ये देखिए इस तरह की होती है, ये मार्केट में अब ईज़िली मिल जाती है। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच Sabja seeds ली है और वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये धीरे धीरे अपने आप फूलती चली जाती है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे Food colour. तो मैं यहाँ पे हल्का सा मैंगो कलर ऐड कर रही हूँ ताकि हमारे मैंगो फालूदा का जो कलर है वो अच्छा सा आ जाए। तो यहाँ पे बहुत ही थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और ये ही बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है इतने से ही। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद धीरे धीरे हमारा कितना अच्छा कलर आ गया है। तो अब आ रही है इसमें Mango essence ऐड करने की। तो मैं इसमें आधा चम्मच Mango essence ऐड कर रही हूँ। तो ये देखिए आधा चम्मच Mango essence ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब बारी है इसमें Corn flour लेने की। तो Corn flour मैंने यहाँ पर दो चम्मच लिया है और इसमें मैं यही वाला दूध थोड़ा थोड़ा करके डाल के अच्छे से एक पेस्ट बना लूँगी।
और इसको हम अच्छे से ऐसे मिक्स करेंगे और एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें दूध ऐड करते हुए, ये देखिए इस तरह से हमारा ये जो पेस्ट है वो तैयार हो जाएगा। और अब हम इसमें Falooda में थोड़ा थोड़ा करके इसको मिक्स करेंगे। ये हमको एक साथ नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा करके डालना है और अच्छे से मिक्स करते जाना है ताकि हमारे Falooda में लम्स ना पड़े। और इस तरह से हम इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे, नहीं तो ये नीचे बैठ के जल जाता है। तो अच्छे से हम इसको इस तरह से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ Dry fruits. तो Dry fruits मैंने यहाँ पे काजू, बादाम, किशमिश लिया है। आपके पास जो हो आप वो ही ले सकते हैं। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये थोड़ा सा टाइट होने लग गया है और ये देखिए, इसको हमें ज़्यादा टाइट नहीं करना है। ये इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी आनी चाहिए, क्योंकि अगर हम ये ज़्यादा पकाएंगे तो ये ठंडा होने के बाद, जब हम इसे फ्रिज में रखते थे ऑलरेडी ठंडा होने पर ये टाइट हो जाता है। तो इसको हमें ये चेक करना है कि हमारी जो Sevai है वो पक गई हैं क्या। तो इसको हम हाथ से धीरे से इसको प्रेस करके देखेंगे। अगर ये अच्छे से दब गई हैं तो हमारी Sevai पक गई हैं, तो हमारा जो Falooda है वो बिल्कुल रेडी है। तो हम इसको बंद करते हैं और इसको नीचे उतार लेंगे। और अब इसको हम धीरे धीरे मिक्स करते हुए रूम टेम्परेचर पर इसको ठंडा करेंगे। आप चाहे तो इसको फ़ैन वगैरह के नीचे रख के ठंडा कर लीजिए और तीन से चार घंटे के लिए इसको फ्रिज में रख दीजिए नॉर्मल होने पर। तो तीन से चार घंटे जब ये फ्रिज में रखा जाएगा तो ये बिल्कुल टाइट हो जाएगा और बहुत ये चिल्ड ही खाया जाता है। तो ये हमारा ठंडा हो चुका है, मैंने फ्रिज में से निकाल लिया है तीन चार घंटे बाद। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ काजू, बादाम, अनार, crunchy balls, silver balls, tutti frutti. Tutti frutti friends बहुत ही इजी होती है बनानी और इसको हम घर पे भी आराम से बना सकते हैं। ये बहुत ही जल्दी बन जाती है। और मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ mango ice cream. Mango ice cream भी मैंने घर पर ही बनाई है। Mango ice-cream और Tutti frutti की वीडियो मैंने ऑलरेडी डाली हुई है और मैं इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी। और अब हम इसमें ऐड करेंगे Rooh afza. तो हम यहाँ पे Rooh afza लेंगे और ग्लास में इस तरह से एक कोटिंग करते हुए एक लेयर बनाएंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हम इसको अच्छे से गार्निश कर लेंगे। और अब बारी है इसमें अपना Mango falooda ऐड करने की। तो ये हम इस तरह से डाल लेंगे।
तो अब बारी है, इसमें सबसे पहले मैं ऐड कर रही हूँ Mango ice-cream. तो Mango ice-cream मैंने डाल दी है। अब हम इसमें डालेंगे ऊपर से बादाम, काजू, Crunchy balls, Silver balls डालेंगे और Tutti frutti ऐड करूँगी मैं इसमें। ये देखिए, ये इतना मतलब देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। और अब हम इसमें अनार ऐड करेंगे। तो ये देखिए हमारा Mango falooda बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और मुझको बताइए ये आपको कैसी लगी। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।